हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। B Sc Nursing 2022 और वो भी AIIMS। AIIMS में जाने का सपना अगर आप संजोए हुए हैं तो आपके सपने पूरे होने वाले हैं। AIIMS 2022 का जो B.Sc Nursing का एंट्री गेट था वो ओपन कर दिया गया है। मीन्स AIIMS के 2022 एग्जाम का रिजल्ट आउट कर दिया गया है। स्टूडेंट्स, उसमें सीट एलोकेशन के लिए जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होनी है वो प्रोसेस और प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जो प्रोसेस शुरू हुई है उस प्रोसेस को कैसे आप फॉलो करेंगे, कौन से डॉक्यूमेंट्स को स्पेसिफिकली आपको अरेंज करना है, लास्ट ईयर का कट ऑफ क्या था, कौन सी कॉलेजेज और कितनी सीटें हैं। इस बीच सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता चलूं, इस बार AIIMS से B.Sc Nursing करने वालों की तादाद भी बढ़ेगी क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स जो है वो बढ़ा दी गई हैं। तो नंबर ऑफ सीट्स बढ़ रही हैं। आपको AIIMS की जो ऑफिशियल website है उस ऑफिशियल website पर एक merit list या फिर आप कह सकते हैं जो सेलेक्टेड candidates हैं, जो एलिजिबल candidates हैं, उनकी लिस्ट मिलेगी। उन एलिजिबल candidates की लिस्ट जो वहाँ दी गई है, आप अपना नाम उसमें देखें, अपनी डिटेल्स उसमें देखें और उसके बाद प्रोसीजर के लिए जाएं। तो आइए कुछ बेसिक डेटा और इंफॉर्मेशन AIIMS B.Sc Nursing के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। List of eligible candidates for mock first round of online seat allotment और एलोकेशन, ये आपको AIIMS की ऑफिशियल website पे दी गई है। इसके बाद अगर स्टूडेंट्स हम देखें तो आपको ये पता लगाना, लगाना ज़रूरी है, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए इस बात की जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कहाँ कौन से कॉलेज में कितनी सीटें हैं। तो नंबर ऑफ कॉलेजेज जो सीट्स अभी AIIMS के अंडर जो नर्सिंग इंस्टीट्यूट आते हैं उनका नंबर 12 था, लेकिन अब वो 14 हो गया, 14 हो गया है। तो AIIMS की जो नर्सिंग की सीटें हैं वो बढ़ गई हैं। इसमें अगर देखें तो नई दिल्ली में 96, भोपाल 75, भुवनेश्वर 75, देवगढ़ 60, जोधपुर AIIMS 75, नागपुर 40, पटना 75, रायपुर 75, ऋषिकेश AIIMS जो है उसमें 100 सीट्स हैं, गोरखपुर में 60, कल्याणी में 60 और भटिंडा में स्टूडेंट्स 60 सीट्स हैं। तो इस तरीके से टोटल 851 सीट्स ये हैं। और मुझे जहां तक आइडिया है दो कॉलेज और हैं जिनमें सीट बढ़ा दी गई है, जैसे बनारस है उनमें नया एलोकेशन आया है। तो इस तरीके से ये जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो 1000 है, 1000 के आसपास सीट्स हैं जिनमें आपको बच्चों मौका मिलेगा। अगर AIIMS B.Sc Nursing के पिछले साल के कट ऑफ की हम बात करें कि पिछले साल कट ऑफ क्या रहा था, तो AIIMS B.Sc Nursing 2021 का जो ऑल इंडिया कट ऑफ था उसमें जनरल के लिए 669 ऑल इंडिया रैंक थी, ईडब्ल्यूएस के लिए 1378, एससी के लिए 1982, एसटी के लिए 3990 और फिजिकल हैंडीकेप जो हैं उनमें अनरिजर्व कैटेगरी मीन्स जनरल के लिए स्टूडेंट 7595, ईडब्ल्यूएस के लिए इसके आसपास ही रही थी, ओबीसी के लिए 6714, एससी के लिए 7938 एंड एसटी के लिए 5700, ये इस तरीके से कट ऑफ रही थी। स्टूडेंट्स, एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन और है। इंपॉर्टेंट नोटिस ये है कि जब भी आप इसके डॉक्यूमेंट्स को अरेंज करें तो स्पेसिफिकली देखो, नोटिस एक जारी किया गया था जिसमें OBC NCL non creamy layer जो कैटेगरी है ओबीसी के वो और ईडब्ल्यूएस, इनको आपको पता है सर्टिफिकेट नया बनवाना होता है।
सेंट्रल का, मतलब नया छः महीने पुराना सेंट्रल का जो है वो जारी हुआ हुआ होना चाहिए। और ये आपको स्टूडेंट्स अपलोड भी करना, और उसकी अपलोड करने की डेट आपको दे रखी है twenty ninth of June to fifth July, मतलब आज से ही अपलोड होना शुरू हो गया है और फिफ्थ जुलाई तक शाम पाँच बजे तक आप इसको अपलोड कर सकते हैं। एस सी एस टी के भी सेंट्रल के ही सर्टिफिकेट होने चाहिए, उनको अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। ओबीसी, एनसीएल और ईडब्ल्यूएस के जो सर्टिफिकेट्स हैं उनको स्टूडेंट्स अपलोड करना है आपको। और आप ध्यान रखें ये सर्टिफिकेट्स 29 जून से लेकर 5 जुलाई तक आप अपलोड कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए एक और इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं। नीट का रास्ता साफ है। सेवनटीन्थ जुलाई को होने वाले नीट को लेकर कई संशय की स्थितियां पहले बनी हुई थी कि कब नीट होगा, नहीं होगा, पोस्टपोन होगा या नहीं होगा। तो एनटीए ने इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने के लिए जिस पर्टिकुलर सिटी में, जिस कंसर्न सिटी में और शहर में आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा उसका एक कोड रिलीज कर दिया है। तो उसका लिंक है, उस पर जाके आप देख सकते हैं कि आपका सेंटर जयपुर रहने वाला है, सीकर, बीकानेर रहने वाला है, राजस्थान के कुछ शहरों के नाम मैं बोल रहा हूँ। तो ये क्लियर हो गया है कि एग्ज़ाम सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को ही होगा। हालांकि एग्ज़ाम सेंटर आप अब तक क्लियर नहीं कर पाएंगे कहाँ आपको मिलने वाला है। जैसे ही परमिशन लेटर आएंगे, एडमिट कार्ड आएंगे, एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन और उसके बाद में आगे की डिटेल भी मैं आपसे साझा करूंगा। AIIMS से B Sc Nursing करना चाहते हैं तो 14 AIIMS जो हैं उनमें करीब 1000 सीटें हैं। उन 1000 सीटों तक आपको जाने के लिए इस काउंसलिंग प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा, बशर्ते आप पहले से इस प्रक्रिया में, इस प्रोसेस में एग्जाम के थ्रू होके आए हैं। तो जो सेलेक्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उनकी एक लिस्ट AIIMS ने जारी कर दी है। आप जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन करिए, अपने प्रोसेस को कंप्लीट करिए और इसके बाद में AIIMS नर्सिंग में अपना फ्यूचर जो है वो सिक्योर कीजिए। बहुत अपने आप में प्रतिष्ठा वाला और आप ये कह सकते हैं प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, इनमें अपने आप में AIIMS में सीट मिलना भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। काम कोई भी हो उसको करने के लिए अगर आपके मन में पॉजिटिविटी या सकारात्मकता है तो डेफिनेटली वो अच्छा होता है। आगे की भी इन्फॉर्मेशन के लिए हम जुड़ते रहेंगे। Enjoy your life, be safe and let's the world mind you. Thank you.